हाँ जी, गुड इवनिंग। तो म्यूचुअल फंड का एक क्वेश्चन है, हालांकि उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं, एमटीपी में आया हुआ था। और सर एमटीपी सीरीज टू में क्वेश्चन नंबर फाइव बी की मैं बात, question number five B. Simple है म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन, कुछ स्पेशल नहीं है, बस आखिरी बात करने वाला हूँ। आ, इसमें क्या निकालने के लिए बोला है, इसमें निकालने के लिए बोला है आपको इफेक्टिव यील्ड। आईसीएआई क्या करता था, एनुअल रिटर्न निकालता था, बॉन्ड इक्विवेलेंट यील्ड। हालांकि मैं टेक्निकल शब्द बोलूंगा तो आप परेशान हो जाओगे, सिंपल सी बात है, एनुअल रिटर्न निकालता था, सिंपल एवरेज रिटर्न। और वो कैसे निकालता था वो सबको पता है कि यार ये आया हमारा थर्टी नाइन थाउजेंड पोर्टफोलियो का, ये सबको पता, क्वेश्चन सबको पता, मैं डिटेल में बात नहीं करूंगा। और हमने लगाया था दो लाख, तो हम होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालते थे, निकल जाएगा। और ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न कितने साल का है, पांच साल का, तो एक साल का रिटर्न हम इस तरह से निकालते थे three point nine zero percent per annum. हालांकि आईसीएआई इफेक्टिव यील्ड मांगता था तो भी इंस्टीट्यूट ऐसे ही करता था, अल्टरनेटिव और भी तरीके से वो बताता था। हालांकि मैं आपको बताया हूं क्लास में कि ये इफेक्टिव यील्ड नहीं है, इफेक्टिव यील्ड तो कुछ और ही होता है, वो तो कंपाउंडेड होता है, पर ठीक है इंस्टीट्यूट करता था तो हम भी कर लेते थे, हमको क्या दिक्कत है। हालांकि इस बार जो एमटीपी डला हुआ है सीरीज टू, अल्टरनेटिव देते, पहले क्या सुनना ध्यान से, इफेक्टिव ये क्या है, एनुअल रिटर्न सिंपल, जबकि इफेक्टिव यील्ड कंपाउंडेड निकाला जाता है। सर पहले क्यों नहीं करवाया, पहले इंस्टीट्यूट मैंने कहा ना एनुअल रिटर्न हो या इफेक्टिव यील्ड हो एक जैसा निकालता था और इसी को वो इफेक्टिव यील्ड पर एनम बोल देता था, हमारा काम खत्म, बड़े आसानी से काम हो जाता था, तो मैंने भी ज्यादा दिमाग नहीं चलाया, ठीक है। हालांकि बोला था इफेक्टिव यील्ड कुछ और होता है। अब क्या किया इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट पहले भी इफेक्टिव यील्ड अल्टरनेटिव करके दे देता था, चाहो तो आप वो कर सकते हो, मैंने बोला भी है आपको ये बात। ओके सर, अभी क्या है, अभी जो उसने निकाला उसने इसको नाम दिया approximate effective yield. It means ये इफेक्टिव यील्ड नहीं है, एक्चुअल में इफेक्टिव यील्ड क्या है मालूम है? बोलो आज आप कितना पैसा लगा रहे हो? सर आज हम लगा रहे हैं म्यूचुअल फंड में दो लाख रुपए, पांच साल बाद कितना आएगा? पांच साल बाद आएगा two three nine double zero three point one seven. आज लगा रहे हो दो लाख, अब पाँच साल बाद इतना आएगा, याद करो डर्टी पावर। हाँ तो यार हर साल का कंपाउंडेड रिटर्न कितना, दिस इज इफेक्टिव यील्ड, और वो आ गया 3.63%, ये बिल्कुल सही है, 3.63% पर एनम, ये है इफेक्टिव यील्ड, ये है एनुअल रिटर्न। ये क्या एनुअली कंपाउंडेड है? नहीं सर, ये सिंपल एवरेज है और ये कंपाउंडेड, ठीक है सर। इफेक्टिव यील्ड ये होता है एक्चुअल में, ये नहीं होता, ये तो एनुअल रिटर्न होता, पर हम दोनों को एक जैसा कर रहे थे। सर अभी क्यों करवा रहे हो? क्योंकि एमटीपी में आ, इसको उसने अप्रोक्सीमेट इफेक्टिव यील्ड बोला है, इसलिए मैं सावधान कर रहा हूं। अगर ये क्वेश्चन आए तो यहीं छोड़ के मत आ जाना और आगे करना पड़ेगा। 3.63% निकालने का और एक तरीका है ट्रायल एंड एरर मेथड, जिससे जिन्होंने मुझसे सिक्योरिटी वैल्यूएशन किया दिक्कत नहीं हुई होगी। ट्रायल एंड एरर मेथड से भी रिटर्न निकाला, याद करो जेड सी बी मैंने करवा रखा है आपको। तो ट्रायल एंड एरर मेथड में होता क्या है? बोलो पांच साल बाद कितना पैसा मिलने वाला है हमको? सर two three nine double zero three point one seven, ये है पांच साल बाद का value, this is future value, सीधा पांच साल बाद का। और आज कितना लगा रहा है? दो लाख। आखिर हम किस रेट से इसको डिस्काउंटिंग करें इसका प्रेजेंट वैल्यू दो लाख आ जाए? ट्रायल एंड एरर मेथड। और यहाँ ट्रायल एंड एरर मेथड लगाने की वजह क्योंकि उसने बोला है कि आप प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर को यूज करेंगे, ठीक है, हमें कोई दिक्कत नहीं, हम प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर को यूज करने के लिए तैयार हैं, ठीक है। तो सबसे पहले फैक्टर कितने परसेंट का दिया? दो परसेंट का। तो देखो two three nine double zero three point one seven को मैंने दो परसेंट के फैक्टर से मल्टीप्लाई किया और भगवान से प्रार्थना किया कि दो लाख आना चाहिए, पर उससे ज्यादा आ गए। बड़ा वाला रेट लेना पड़ेगा। मैंने अब की बार चार परसेंट रेट लिया तो आंसर आ गया कम, मतलब जो है रेट यील्ड इन दोनों के बीच का है। यस, दो परसेंट पे आ रहा है इतना और चार परसेंट पर आ रहा है इतना, मतलब इन दोनों के बीच का है। तो इंटरपोलेशन करेंगे। अब आप फॉर्मूले से करना है कर लो, अब इंटरपोलेशन आ रहा है। दो परसेंट पे आता है वैल्यू ये, चार परसेंट पे आता है ये। तो जैसे ही हम दो परसेंट बढ़ाते हैं तो वैल्यू सर डाउन होता है। यस, पर हमें इतना थोड़ी डाउन करवाना, हमें तो इतना डिफरेंस चाहिए। सर ये आता है हमको, कर लोगे और आंसर आ गया थ्री पॉइंट। तो सर हमें करना कैसे एग्जाम है? अगर आपको ये फैक्टर दे रखा है तो आपको ट्रायल एंड एरर मेथड ही यूज करना पड़ेगा। पर एग्जाम में अगर सर इफेक्टिव यील्ड मांगा है और ये फैक्टर नहीं दिया तो क्या करेंगे? तो भैया दो काम करना, एनुअल रिटर्न तो निकालना ही निकालना किसी भी हालत में, ये तो निकलेगा ही, और साथ में ये वाला काम और कर देना, दो मिनट तो लगेगा यार, ठीक है। तो ध्यान रखना इस क्वेश्चन में एमटीपी में डला हुआ था। अगला क्वेश्चन देखेंगे फॉरेक्स का।